चलिए शुरू करते हैं तो फंडामेंटल इनुट आफ लाइफ तो पहले एक चैप्टर का ओबर्व्यू ले ले लेते हैं कि कैसे क्या का चैप्टर में है देगे सबसे पहले चैप्टर में सैल की डिस्कवरी के बारे में बताया गया कि रॉबर्ट ब्राउन ने कैसे इसको किया घलती से उसके बाद में चैप्टर में देखेंगे वो सीर्ति हे बुद्ली सिर्फ दो टाइप की होती है एक प्रोकेरियाटिक और एक है उन्हें यहां तो रहे सैल की मेटी तो इस्टाफ यहोग प्रोकेरियाटिक यह य। छिए इनके this friend dissolving from detailPAब वेश 141 एक्रीव केए campus नियुकलेश कि पहले नूक्लियस के आने से पहले जो सैल आई उसे प्रोकेराइट एक्सला बोलते हैं और जो बाद में उसे आए इसके बाद चैप्टर में बताए गया है कॉंपोनेंट्स ओफ सैल कि कॉंपोनेट्स क्या удоб hun है देखिए जाधा से ज्याधा किसी सेल में कितने कॉंपोनेंट सो कर् compliqué में को मेशां लिख दीए सबसे पहले तो मैं सेल वाल हो सकती है सेल में मैंबरेश्फ्रीन साइटो प्लाज्म हो गया हो Cytoplano cell membrane तो सारी ही cell में होगा चाहिए वो यसी भी cell हो उके, Eukaryote और Prokaryote तो उसमें यह दो चीज़ें तो होंगी होंगी इसके अलावा जो optional है Organeals Organeals उकaryote cell में होते हैं Nucleus सिर्फ Eukaryote में होते हैं और जो cell wall है वो ऑप्सनल है वो कुछ प्रोकेरियोट्स में भी होती है और कुछ यूकेरियोट्स में भी होती है यूकेरियोट्स में ये सिर्फ प्लांट्स में होती है फंजाई में होती है एनिमल्स में नहीं होती है तो बेसिकली यह एक चेप्टर का ओवर्वियू है हमको क्या क्या देखना है फिर उसके बाद जो और गणील से उसको देखना है कि एक युकरियोट सेल में कॉंप किस किस टैप के कितने और गणील होते हैं चलिए चेप्टर को शुरू करते हैं तो देखते हैं वाल एग्जमाइनिंग थिन स्लाइस ऑफ कॉर्क हुआ किया था जो रॉबर्ट हुक था उसने एक माइक्रोस्कोप बनाय हुआ था उसके खुद के द्वारा एक माइक्रोस्कोप बना लिया उसने अब वो अपने आसपास रखी हुई सारी चीनों को एक्जमा रफ करके पेड़े की कॉर्क होता है और जो बना होता है पेड़े की चाल से बार्क ऑफ ठ्री ठीक है तो उसको उसने अपने द्वारा बनाय हुए माइक्रोस्कोप से एक्जमाइन किया और ये थी बात 1665 की जब उसने उसको एक्जमाइन किया तो उसने उस कॉर्क में ऐसे छोटे-छोटे बॉक्सिज बने हुए देखे ऐसे ओके सो उसने इन बॉक्सिज को बोल दिया सेल और सेल का सेल एक लेटन वाइड है जिसका मतलब होता है लिटिल रूम यानि की छोटे-छोटे कंड्रेए picture गालें ओके देखे उसना लेटन कोई क्यों चुना गालें कैवे इंस अगर वो इंग्लिश लैंग्विज से किसी को को आपती नहीं वह एग लिए सारे साइंटिस्क लेटन लेंग्विज को ही सुनते हैं तो यह बैसे काफी छोटा सा इंसिडेंट लगेगा पर यह जो खोश सेल की उसने कर दी उसने नाम दे दिया मस्ती मस्ती में तो यह बेसिस बनी गया सेल बायलोजी का आगे आकर यह पहली बार था जब किसी ने देखा कि सारी लिविंग टिंग्स एक सेपरेट उनिट की मिलकर बनी होती है तो यह एक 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 जिसमें उन्होंने किया क्या है कि एक उन्होंने अनियन लिया है अनियन को पूरा छील के उसके अंदर जो सिर्फ यह अनियन बल्व होता है उसमें ऐसे उन्होंने जो पतली अंदर जिल्ली सी रहती है पन्नी जैसी उसको निकाल कर उन्होंने स्लाइड पर देखा बेसिकली वो cells को एक्टमाइन कर रहे हैं तो वो मैक्रोस्कोप में बिल्कुल ऐसा structure देखते हैं जो छोटे छोटे ये ऐसे boxes बने हुए देखते हैं ठीक है ये scientist यहां आप भी activity में देख सकते हैं इनी boxes को बोला गया है cell तो यह activity भी आप करके देख सकते हैं माइक्रोस्कोप बगएरा से तो वी कन ट्राइब प्रपेरिंग टेंप्रेरी मांट्स पील सब्सक्राइब लग रहेगा सेल सेम रहेगी चाहे कैसा भी इस्ट्रक्चल दिया हो आपने चाहे कहीं से भी आप प्याज लेकर आए हूं सब के अंदर सेल सेम टैप की होगे उसका डिफरेंस सेम नहीं होगा तो अब देखते हैं कि वाटर दी इस्ट्रक्चर कौन से इस्ट्रक्चर जो इस्ट्रक्चर हमने अनियन पील में जो छोटे चोटे बॉक्स देखे हैं वह क्या है उसको देखते हैं क्या है वह सारे के सारे सिमिलर हैं क्योंकि सारी सेल ही है वह तोगेदर देफ फॉर्म एक एन अनियन बल्व सारी सेल्स मिलकर सेल्स काफी सेल्स मिलकर टिसू बनाती है और बहुत सारे टिसू मिलकर और गन बनाते हैं और बहुत सारे और गन एक साथ मिलकर एक और गनिम्स को फॉर्म करते हैं ओके तो एक सेल ही है जो आपस में मिलकर एक और गणिम्स को बनाती है तो भी फाइंड फ्रॉम दिस एक्टिविटी देट अनियन बल्स ऑफ दिफरेंट साइज एफ स्मॉल इस्ट्रॉक्चर विज्वल अंडर मैक्रोस्कूप ओके अनियन बल्स में भी ऐसे चोटे-चोटे स्ट् यह बेसिक बिलिच बिलडिंग उनिट होती है अनियन बल्स की बमों सारे ही और गों की होती की और सेसे हुए जैसा कि मैं आपको बताया था कि जितने भी और गों हैं वो सर्फ सेल से थी बनी है जो इस सारी हैंmar prokaryote invention of magnifying lenses led to the discovery of microscopic world it is now known that a single cell may constitute a whole organism as in amoeba so abo in on a organ school cell की basis पे डिवाइड किया है ठीक है पूरी दुनिया में सारी organism को अगर सेल की बेसिस पे डिवाइड करें तो वो दो टैप में बढ़ जाएंगे unicellular organism or multicellular organism unicellular organism means जो सिर्फ एक ही cell contain करते हैं one celled organisms जैसा की नाम सी पता चलता है multicellular में more than one cell होती है ओके यह थोड़े complex होते हैं organisms multicellular यह simpler type क्यों होते हैं क्योंकि यह की cell को सारा काम करना है इसमें bacteria जैसे organisms आते हैं और इसमें हमारे animals जो जितने भी complex है plants यह सारे organism साथ नहीं है ठीक है अब detail में देखते हैं है सो उन्होंनों बोला है कि single cell organisms amoeba claim idomonas paramecium bacteria यह सारे example है किसके unicellular organism के ओके single cell यह पूरे organism को constitute करती है तो इस और इस और इस और इस और इस और इस तरफ many cells group together in a single body and assume different function in it to form various parts various body parts in multicellular organisms जबकि multicellular organisms में क्या होता है बहुत सारी cells एक साथ group बनाकर एक single body को constitute करती है और वो group of cell एक particular function को करता है और ऐसे group of cell को टिसू बोल देते हैं ठीक है जह हम देख चुके है तो can we find out names of some more unicellular organisms अगर क्या हम और unicellular organisms के देखिए आप example में देखिए यह आपके question बने कर आएंगे so every multicellular organism has come from a single cell बिल्कुल सही है how by the process of cell division cell अपने आपको divide करती है जैसे कि और गनिम्स अपने वच्चों को जनम देते हैं उसी तरह एक cell नई cell को बनाती है जिसको जिसको बोलते है cell reproduction cell division उसको बोला जाता है पराणी cell से नई cell बोलेगी उसको भी हम detail में देखेंगे अब इसमें हमको मेली cell को पढ़ना है so some organisms can also have cells of different kinds look at the following picture it depicts some cells from the human body तो cells के structure से हम हो सकते हैं मतलब कि उनकी बनावट अलग-अलग हो सकती है और यह बनावट depend करती है cell के function पर और वोके अग्याइब का function क्या है बोडि में उसके यह अग्याइब करेगी सो दसे एंड साइज अवसे रिलेटेट तूथ इस पेसिफिक फंक्शन ते परफॉम्ब तो जो उनका का specific function होता है उसके according cell का साज होता है cell का सेप होता है ठीक है सेल का सेप और साज के सपर टिपर करता है specific function और यो कि वह परफॉम्ब कर रही है इस हम इसल्याइब आगभा है उनकी चेंट सेप होती रहती है इइस पर नहीं की सेप होते हैं इन लंबी लंबी होते हैं I'm long pixel okay living cell is the capacity to perform screen basic functions that are characteristics of all living organism तो जितनी भी living cell हैं उनमें capacity होती है कुछ basic function करनी की शारे ही living organisms में ठीक है और यह कैरेड और ही जो basic functions है वह characteristics होती है living organisms के okay सिर्फ living और डॉर्पनिम्स में spare करती है सेल घरूथ के लिए मेटाबॉलिजम करती है यह सारे फंक्शन से उसके जो हम देखेंगे विर गृष पर्फॉर्म इस बेसिक फंक्शन यह सारे फंक्शन को करती कैसे अए इतना हमको पता है कि multicellular organism division of labor है division of labor मतलब जैसे कि पूरे के पूरे हमारा जो constitute body है उसके function divided है आँखों को देखने का काम दिया गया है stomach को digestion का काम दिया गया है stomach intestine को height को blood pump करने का काम दिया गया है तो सारे organs को division of labor है सबका अपना particular काम है ठीक है तो यह multicellular organism division of labor होता है this means that different parts of the human body perform different function different parts different function को perform करते है the human body has a heart to pump blood height blood pump करने के लिए stomach food digest करने के लिए इसी तरह जो मैंने आगे और बता है kidney वगएरा liver वगएरा सारे सबका एक अपना particular function है similarly division of labor इसी तरह से division of labor is also seen within a single cell single cell के अंदर भी division of labor देखा जाता है ठीक है कैसे वह हम देखेंगे जब हमको components of cell पढ़ लेंगे components of cell मतलब cell organeels पढ़ लेंगे तब हम देखेंगे different organeels का एक अपना particular function है जैसे जो mitochondria ATP बनाता है cell membrane transportation का काम करती है help करती है इसी तरह हम देखेंगे कि cell के जो organeels है और cell के अंदर भी division of labor follow होता है in fact is a cell has got certain specific component within it known as cell organeels तो यही division of labor है जो cell के अंदर होता है वो specific components के द्वारा accomplish किया जाता है जैस और इनी specific components को बोलते हैं cell organeels देखे cell organeels सिर्फ eukaryote cell में होते हैं prokaryotic cell में नहीं होते हैं prokaryotic cell में cell organeels का काम उन्हीं की simpler form करती है जैसे कि आप देखेंगे mitochondria जैसे कि respiration में work करता है पर prokaryote में respiration उन्हीं की membrane में कुछ modification होते हैं तो membrane के थुरूई होते हैं उन्हें कोई अलग से organeels present नहीं होता है organeels specific feature है सिर्फ eukaryotic cell का जो हम आगे detail में देखेंगे आगे देखेंगे अब गौड़ी बड़ी वगेरा का इस इन सब का काम होता है क्लियरिंग अपर दवेस्ट मटेरियल लाइससों करवाता है फ्रॉम देखेंगे अगर इन में से किसी भी और्गनिल्स की कर पा रही है क्यों पॉसिवल हैं क्योंकि वो पीटी भोंटी है सारी और्गनिल्स अगर इन में से किसी भी और्गनिल्स की कमी आएगी तो सेल की फंक्शनेन पे ऐफेक्ट पड़ेगा और भी सेल डाइबी हो सकती है तो इस ऑर्गनिब्स तो यह सारे तबर बेसिक उनिट का Couple Thafir अब सब्सकती उर्ड साफंग स्विलाइब्र साथ जातरैंव ल्ग क्योंतन गयां 320 आर्फंड निया कि jijसे कि मैर्ट का अलग बातय है और नो मैं रावा दर अंजरीनियो पर अंगहें औरो हम देखते हresso है कि what is a cell made up of अभी तक हमने सेल का एक ओवर्वीव देखा है कि सेल क्या है किसे खोज हुई थी उसकी सेल के अंदर क्या क्या होता है ठीक है अब हम देखेंगे कि सेल बनी किस चीज़ की है वही बेसिकली और्गनील्स की बात करेंगे कि what is the structural organization of a cell cell का structure कैसे बनाए कैसे और्गनाइजड है उसको देखेंगे वी सब्सक्राइब अंदर specific components होते हैं special components होते हैं जिन्हें बुलते हैं और्गनील्स इतना हम देख चुके हैं जेखें इस स्टेडी अंड्र माइक्रोसकड वी उस्ट कम एकरोस थ्री फीचर इन और्मस्ट ओल्डी कि तो अगर हम माइक्रोससकोप के अंदर देखें तो हमको टेन बहुत क्वाथ कॉमन स्टेगें घर सेल के अंदर यह नहोंने उकरियोटिक सेल को देखा है तो उन्होंने सारी उकरियोटिक सेल में तीन फीचर कॉमन देखे हैं एक तो प्लाजम मेंब्रेन एक नूकलियस और एक साइटो प्लान इतनी तो सारी चीज में यह कॉमन है ठीक है So all activities inside the cell are interaction of the cell with its environment are possible due to these features. इनी features के बज़े सारह सेल के basic functions हों पाते हैं क्योंकि यतनों भी lives होते हैं वोнего प्रिजेंट होते हैं साइटो प्लाजम के योंधर ठीक है अब आप एक थोड़ा सा basic structure देखे है कि cell में है क्या क्या basically cell होती कैसे cell में सबसे पहले होता है cell membrane ये common features हैं जो हर eukary or cell में मिल जाएंगे मैं shape पर दियान मत दीजी मैं आपको से समझाने के लिए diagram type का बना रहा हूँ सबसे पहले होती है cell membrane और अंदर होता है nucleus ठीक है और जो side में जतना भी material बचे गया इसको बोल यहां पर mostly 90% water होता है और इसी के अंदर होते हैं cell organelles ठीक है और इस area को बोलते हैं cytoplasm तो यह orange बाला तो हो गई हमारी cell membrane और जो blue बाला है वो हो गया nucleus जहां हमारा chromosome present होगा ठीक है nucleus और जितनी भी cell के अंदर जो functioning हो रही है mostly cellular activity जो होती है metabolism होती है वो कहां होती है वो होती है cytoplasm के अंदर ठीक है cytoplasm के अंदर होती है अब देखिए यह cell membrane और सबसे अंदर nucleus और nucleus के अलाबा जितना भी इससा cell membrane के अंदर है उसे बोलते हैं cytoplasm और अगर हम cytoplasm और nucleus को एक साथ बोलें तो हम उसे बोलेंगे protoplasm यानि कि cell membrane के अंदर जितना भी इससा है nucleus, nucleus, nucleus सब कुछ उसे बोलेंगे protoplasm basically protoplasm क्या होता है cytoplasm plus nucleus ठीक है यह एक basic structure है और सारे organeels हमारे कहां present होंगे सारे organeels हमारे present होंगे cytoplasm के अंदर ठीक है यहां सारे organeels present है यह एक छोटा सा structure है basic चलिए तो सबसे पहले हमको plasma membrane की बात करनी है so this is the outermost covering of the cell सबसे बहारी covering है boundary है cell की that separates the contents of the cell from its external environment external environment उससे divide करती है so the plasma membrane allows और permits the entry or exit of the some materials in and out of the cell so plasma membrane का परक्या है यह allow करती है permit करती है रोकती है entry or exit of different molecules ठीक है different substances it also prevent movement of some other materials the cell membrane therefore is called a selectively permeable membrane इस वज़े से cell membrane को selectively permeable membrane बोलते है क्योंकि यह select करके different substance को select करती है फिर उनको permit करती है ठीक है अपनी थरू इसलिए इसको selectively permeable membrane बोलते है how does the movement of substances take place into the cell how do substance move out of the cell तो यह substances का अंदर बाहर जाना कैसे होता है क्या processes होती है देखिए किसी भी substance का cell के अंदर जाना बोलते हैं endocytosis और बाहर जाना बोलते हैं exocytosis cell में basically दो ही टाइप के movement होते हैं endocytosis और exocytosis exo means out endo means in अगर कुछ भी cell के अंदर जाएगा तो उसे endocytosis बोलेंगे अगर कुछ भी cell के बाहर जाएगा तो उसे exocytosis बोलेंगे ठीक है तो इससे दो process होती है जिसके according cell में movements होती है अंदर बाहर काफी अलग सब्सक्राइब होते हैं जो की easily cell membrane को क्रॉस कर सकते हैं cell membrane उनको रोकती नहीं है वो diffusion के थुरू पास करते हैं ठीक है अभी हम डीटेल में देखेंगे we have studied the process of diffusion in earlier chapter we saw that there is a spontaneous movement of a substance from a region of high concentration to a region of low concentration so basically diffusion होता क्या है जहां भी किसी भी सबस्टेंस की concentration जादा होती है वो अपनी low concentration पर अपने आप इस वरता ही follow सब्सक्राइब ही आ जाता है automatically आ जाता है अपनी high concentration से low concentration पर जैसे कि आप टैंकी में अगर लेजम को खोलेंगे तो बाहर फैलना चालो हो जाए यहां कि टैंकी के अंदर पानी का concentration जादा है और बाहर बिल्कुल ही नहीं तो जैसे यह आपने टॉटी घोली तो पूरा पानी बाहर आ जाता है high concentration to low concentration इसे बोलते हैं confusion यही cell membrane में भी होता है cell के अंदर भी होता है okay so something similar to this happens to inciting in cells when for example some substance like co2 which is cellular waste cellular waste होती है co2 cell respiration जब करती है cell breakdown करती है glucose बगेरा का यह और भी molecules का तब co2 release होती है cell के अंदर हमको पता है glucose हम जो खाते हैं खाने में उससे हमें glucose मिलता है glucose हमको energy देता है और जो ग्लूकोज जब energy दे देता है तो उसका जो वेस्ट प्रोड़क्ट बचता है वह होता है co2 तो उसको बाहर निकालना होता है concentration co2 की बहुत कम होती है अगर उसको compare करें cell के अंदर से ठीक है तो co2 कहा से कहा जाएगी cell के अंदर से बाहर जाएगी so as soon as there is a difference of concentration of co2 inside the outside of cell तो जो inside और outside जो difference होता है co2 का जतना जादा होगा co2 उस तब तक move करती रहेगी जब तक concentration दोनों साइड normal नहीं हो जाएगी ठीक है to a reason of low concentration outside the cell by the process of diffusion और यह process क्या है diffusion ठीक है similarly o2 enters the cell by the process of diffusion when the level of concentration of o2 inside the cell decrease अब होता क्या है जब हम सांस लेते हैं तो हमारी लंग्स के थरू o2 जाती है ब्लड में तो अब concentration oxygen के कहां increase हो गई ब्लड में और सेल में क्या है कम तो ओ टू concentration cell में ब्लड में जाता है तो ब्लड से कहां जाएगी सेल में ठीक है हाई concentration to low concentration thus diffusion plays an important role in gases exchange between the cell as well as the cell and its external environment to diffusion काफी important role play करता है transportation of gases में भी okay so the water also obeys the law of diffusion the movement of water molecules through such selectively permeable membrane is called osmosis तो water भी diffusion को follow करता है पर जब water semi permeable membrane के through diffusion होता है water का तो उसे अलग नाम दिया गया है उसको osmosis बोल दिया गया है basically यह भी diffusion ही है पर water के diffusion को osmosis बोलते हैं है okay so the movement of water across the plasma membrane is also affected by amount of substance dissolved in water तो जो movement होता है water का semi permeable membrane के across वो एक चीज़ पर और effect करता है कि पानी के अंदर और मिला हुआ क्या क्या है क्या सबस्टेंस उसके अंदर गुला हुआ है तस osmosis is the passage of water from a region of high water concentration through a selectively permeable membrane to a region of low water concentration till equilibrium is reached तो एक अब तक होगा जब तक equilibrium नहीं पहुँँ जाएगा so diffusion में होता क्या है CB substance का movement है कोई भी substance का movement कहां से उसकी high concentration से to low concentration उसको बोलते हैं diffusion ठीक है और यह कब तक होगा जब तक दोनों side concentration बरावर नहीं हो जाएगी जैसे कि आपने पानी में देखा है अगर आप एक यह बाल्टी है और यह एक दूसरी बाल्टी है ठीक है इसको आप जोइन कर दो एक ट्यूब के थरू तो अगर इसमें पानी यहां तक है तो किसका concentration जाता है एवाले का पानी कहां जाएगा बी में और कब तक जाएगा जब तक यह इस पाइप के बराबर तक नहीं जाएगा पानी जब दोनों ए और बी बाल्टी में पानी इस पॉइंट तक नहीं जाएगा इस पॉइंट तक दोनों जगे पानी भर जाएगा बैसे ही पानी का फिलो रुख जाएगा कर ते तो डिफेजन पढ तक होती है? डिफेजन होती है जब तक कि ऐलाना साइड ड़ोऔर साइडे इक्वल में हो जाती ठीक है तब टक और डिफीजन जब तक होता रहेगा हाई है इसमसीन डिफुम्स्टन को बहुत होते हैं ऑस्मोसिस ऑस्मोसिस भी क्या है डिफ्यूजन ही है पर किसका कि दिफ्यूजन और वाटर और यह किस चीज़ पर भी डिफेंड करता है कि वाटर के अंदर क्या मिला हुआ है सब्स्टेंस है कि dialogue in water कि जो सब्स्टेंस होता है वोटर की अंदर वो बेसिकलि कर ऐडिता है वो चेंज कर दिता है concentration of water concentration of water को बदल देता है वो ठीक है, जो भी substance को हम मिलाते हैं और इतना हम को पता है कि diffusion होता है, कि concentration पर different होता है, high concentration to low concentration ठीक है low concentration और substance dissolve होने के वगए से concentration change हो जाती है पानी में, इसलिए हो डेपेंड करता है जो भी जो इसमें dissolve है है इसलिए ठीक है तो अब हम देखते हैं तो अब हम देखते हैं तो प्लाज्म मेंब्रेन इसलिए वो जो सबसेंट डिजॉल्वड है उसके द्वारा अफेक्ट होता है थास ऑस्मोसिज इस द पैसे ऑफ वाटर फ्रॉमारीजन ऑफ हाई वाटर कंसेंटेशन तो इसलेक्टिवलिवरियम मतलब दोनों साइट पंसेंटेशन जब तक इक्वल नहीं हो जाती उसे एक्विलिवरियम बोलते हैं तब तक ऑस्मोसिस होती रहेगी वाट विपन इस पूट एन अनिमल सेल और प्राइंट सेल इंट्वा सॉल्यूशन और सुगर औ प्राइंट रहेघा हैं किसे। सेल को बौडी से बाहर निकले के उसको किसी शक्रवाले पानी में रखें नमक पी तो यह एक स्वावले पानी में रखें एम के साथ ठीक है तो यह एक एक MS तो देखते हैं हम कि क्या होगा UC the medium surrounding the cell has a higher water concentration than the cell meaning that the outside solution is very dilute. तो क्या कह रहे हैं पहले उन्होंने dilute solution में cell को रखा हुए dilute कैसा यानि कि जिसकी concentration कम है dilute क्या होता है dilute वो होता है जिसमें पानी ज्यादा हो तो उन्होंने कैसा solution चुना है है जो dilute है उसमें क्या डाला है उन्होंने cell को डाला है तो क्या होगा ऐसे solution को क्या बोलेंगे hypotonic solution जिएक टर्म होती है टोनी city तोनी सिटी का जब हम water के रिलेटेड में biology में देखते हैं इन biology तो टोनी सिटी का मतलब होता है टेंडेंसी या फिर capacity थी तो attract वोटर इसको बोलते हैं क्या टोनी सिटी तो अगर टोनी सिटी ज़्यादा होगी तोनी सिटी जिजादा होगी तो से क्या बोलेंगे हाइपर टॉनिक और अगर tonicity कम होगी तो उसको क्या बोलेंगे हाइपो टॉनिक अब बताईए डेफिनेशन के इसाब से अगर कोई हाइपो टॉनिक चीज है या हाइपो टॉनिक solution है तो उसकी टेंडेंसी पानी को एक्ट्रेक्ट करने की ज्यादा होगी है कम होगी कम होगी tendency to attract water is less hypo means less hyper means high ठीक है तो जब हम cell को hypotonic solution में रखेंगे तो वो पानी को attract कर पाएगी क्या नहीं तो वो पानी को छोड़ देगी और ऐसे solution में जब हम cell को रखेंगे तो cell क्या होगी cell के अंदर पानी भर जाएगे वह cell फूल जाएगी cell swells ठीक है पर जब हम देखें कि hypotonic solution में हमने cell को रखा यानि कि यह cell है और इसको हमने किसी बीकर में रखा जिसमें कि क्या डला हुआ है नमक डला हुआ है बहुत सारा और पानी की concentration cell के बाहर कितनी है कम है ठीक है पानी की concentration cell के बाहर कम है और ऐसे solution को बोलेंगे hypotonic और hypotonic solution में tendency क्या होती है पानी को कीचने की जादा होती है ठीक है ऐसे में cell क्या होगी फैल श्रिंक हो जाएगी ठीक है ठीक है सो आइपर टॉनिक में सेल श्रिंक होगी क्योंकि पानी को खीचनी की hypotonic solution में tendency ज्यादा है ज्यादा क्यों होती है क्योंकि पानी की concentration बाहर कम है hypotonic solution में डीख सा इस यह स्टार्ण इसाओ वाटर कंसंट्रिशन लें दियरीग देंडर सेल मीनिक बेडेट एट आउटसाइद अटार्व का इस बडीइव डानी अगया जाएगा वोटर आजाएगा ओसमोस के तरू कि और ऐसे सॉल्यूशन को पहले दो बोलते हैं óm pretendि ःटनतों ऐसे u-ुटॉन सॉल्यूशन ठीक है ऐसे सॉल्यूशन को बोलेंगे है इसबूशन टनक सॉल्यूशन और ऐसे क्या होगा सिल जैसी है वैसी रहेगे क्योंकि पान अधर जाएगा अधर जाएगा अब जो तीसरा है उसमें क्या किया गया है if the medium has a lower concentration of water अगर medium में lower concentration of water होगी तो ऐसे solution को क्या बोलेंगे hypertonic solution ठीक है hypertonic solution बोलेंगे क्योंकि जहां कंसंट्रेशन पानी की कम होती है उसको hypertonic बोल रहे है देखिए अब confusion मत होई है कि पानी की concentration कम है तो उसको hypotonic बोलना चाहिए जी नहीं हम tonicity किस पर depend करते हैं hypertonic का मतलब क्या है tendency to attract water tonicity और hypertonic का मतलब क्या होगा ज्यादा tendency है ज्यादा tendency कब होगी किसी solution की पानी को खीश नहीं की जब उसका खुद कम है पानी की concentration कम होगी तभी तो पानी ज्यादा खीश पाएगा इसलिए hypertonic solution में low concentration of water होती है अगें water crosses the cell membrane in both direction but this time this time क्या होगा पानी छोड़ देगी cell और cell का क्या हो जाएगा श्रिंक श्रिंग तस और जाएगी थस ऑस्मसेज special case of diffusion through a selectively permeable membrane यह भी हम देख चुके है unicellular fresh water organisms and most plants cells tend to gain water through osmosis ठीक है unicellular organism में osmosis के through water का movement होता है absorption होता absorption of water by plant root is also example of osmosis तो osmosis कहां कहां होती है unicellular organism में और plant roots में भी होती है ठीक है the diffusion is important in exchange of gases in water of life in cell ठीक है cell में diffusion important है इस तरीकी से in addition to this the cell also worked in the nutrition from this environment environment nutrition भी ऐसी लेती है different molecules move in and out of the cell through a different type of transport requiring use of energy ठीक है energy भी जो उनमें लगती है उसके थरू जो different molecules हैं वो अंदर बाहर होते हैं plasma membrane is flexible and is made up of organic molecules called lipids and proteins however we can observe the structure of plasma membrane only through an electron microscope तो अब यहां से plasma membrane की अभी तक हमने movement की बात कर ली कि कैसे होता है plasma membrane selectively permeability कैसे करती है plasma membrane के दो function देख लिए हमने diffusion और osmosis होता है अब वो बता रहे हैं यहांसे structure of plasma membrane कि plasma membrane कि किस किस के थरू बनी हुई है plasma membrane जो है हमारी वो mostly आप धिलिट से मिलकर बनी हुई है in the number one lipids अरि नमबर टू प्रोटीन के और number three तो कार्बो हाइड्रेट्स कि रीक टीक है कारवडेट तो आप समझते हैं जैसे कि गलू कोज होता है उसे थार अजर्ट वोलते प्रौ्टीन आप जानते ही है लिपीट्स क्या ऑढ़ा प्यस अ है लिपेड़ स भी टीका है आप वूनते हैं वश्व होते हैं ब्री के अंदर प्र sniff होते सबसे जाद उसमें लिपेड और प्रोटीन ही होते हैं यह तीन चीज़ें होती है यह तीन चीज़ें देखते हैं तो प्लाग मेंब्रेन फ्लेक्जिवल किस वज़ासे होती है थो अपर प्लाग मेंब्रेन हैं जो होती है वो लिपिट्स की वज़ए से होती है अफ्लेक्स का हुद फ्लाग मेंब्रेन अपना लिट्वार सेप्ट सब्सक्रों कि अपटा चलेगा स्थ्लीच्र म्यूंप Cr напр ठीक है flexibility कि वजह से हम को क्या का मिल पाता है क्या क्या हम करने के एक सेल कर पाती है फूड को इंगल्फ कर पाती है जैसे कि अमीवा में ठीक है फूड इंगल्फ हो जाता है अधर मटिले फ्रोम सिक्टेमरे सच प्रोसेज अर नोन एस एंडोसाइडोसिस मैं आपको पता है सेल के अंदर किसी चीज को लेना इन लेना उसे बोलेंगे अंडोसाइडोसिस अमीव में एंडोसाइडोसिस के थूण फूड अंदर आता है एक में रिगोडी घी के युस्ण होता है अरुसमोसिस होता है डिपिशुजन नॉर्मली हर चीज का osmosis एक special type का diffusion है water का ठीक है यह हमने देख लिया था cell membrane में और एक और function क्या देखा था selectively permeability देखी थी मतलब की cell हर चीज को अंदर नहीं जाने देती वो check करती है select करके चीज़ों को अंदर बेजती है एक दूसरा का function था cell का फिर उसके बाद हमने structure of cell देखा था सेल बनी किसके चीज़ों से यह ठीक है यह देखा था और movement of cell में हमने कुछ processes भी देखी थी ठीक है अलग-अलग concentration में रखते हुए हमने देखा था कि cell shrink होगी hypotonic solution में cell का क्या होगा isotonic में क्या होगा और hypotonic में क्या होगा यह हमने cell में देखा था ठीक है तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि cell wall भी एक component है so plant cell in addition to the plasma membrane have another red outer covering called the cell wall ठीक है plant cell में cell membrane के बाहर भी एक covering होती है उसे बूलते है cell wall cell wall lies outside the plasma membrane plasma membrane के बाहर होती है cell wall और plant की जो cell wall होती है वो बनी होती है cellulose की cellulose की बनी होती है cellulose क्या है एक तरह का carbohydrate ही है ठीक है cellulose is a complex substance and provide structural strength to plants यह complex substance है और strength देता है cell को ठीक है बग्यों के बाहर से जब बहुत सारी cell मिलके टिशू बना लेंगी पेड़ का तना बनानेंगी तो उनके बाहर उनकी cell wall होगी जिसमें क्या होगा cellulose होगा जो इनको strength देगी ठीक है वेना living plants and loses water through osmosis there is a shrinkage or contraction of the contents of the cell away from the cell wall so अब वो कह रहे हैं कि वेना living cell plant cell loses water water कब lose करेगी जब उसको hypertonic solution में रखेंगे hypertonic means tendency to attract water is more यानि कि उसकी tendency ज्यादा होगी और ज्यादा कब होगी जब उसका खुद का concentration कम होगा तो hypertonic solution ऐसा ही होता है जिसमें water concentration कम होती है तो वो पानी को कहींच लेता है through osmosis there is a shrinkage और cell हो जाती है shrink शुकुड जाती है contraction of contents of the cell away अब cell membrane तो हमें पता है flexible होती है अपना shape change कर लेगी अगर उसका जैसे एक space create हो जाता है और इस process को बोलते है plasmolysis ठीजर सबसे पहले आप इस term plasmolysis को समझे plasmolysis का मतलब क्या है कि देखिए लिसस मेंस तो हमको पताई है breakdown होता है कि लिसस में breakdown या destruction ठीक है वो बोलते हैं और यहां plasma plasma से मतलब है साइटो प्लाज्म या आप कहले जीए protoplasm प्रोटो प्लाज्म ज्यादा अंतर नहीं होता सिर्ट न्यूक्लियस भी अगर साइटो प्लाज्म में है हम साथ ले लें तो उसको प्रोटो प्लाज्म भोल देते हैं सो breakdown of cytoplasm is called क्या है डिस्ट्रक्शन डिस्ट्रक्शन कैसे होता है तो उसका पानी निकल जाता है यानि की पानी निकल लें कि और जितना भी जो बाहर material है यह साइटो प्लाज हमको पता है साइटो प्लाज में सबसे ज़्यादा क्या हुता है पानी होता है वाटर भोता है 90% तक ठीक है और ये है इसकी cell wall जो कि यह plant से लिया हमने तो इसके अंदर अब इस सेल को इन्होंने क्या किया इसको रख दिया इन्होंने एक हाइपर टॉनिक सॉलुशन में एक बोतल में इन्होंने हाइपर टॉनिक सॉलुशन डाला और उसमें इस सेल को रख दिया हाइपर टॉनिक सॉलुशन का मतलब हमको पता है तोनिक का मतलब होता है tonicity से tonicity means tendency to attract water और hyper means high तो कोई ऐसा solution जिसकी high tendency हो water को attract करने की उस solution को बोलते हैं hypertonic solution और high tendency water को attract कब कर पाएगा जब उसका खुद में अंदर पानी की concentration कम हो तो ऐसे solution की में water concentration क्या होती है low water concentration होती है ठीक है water concentration is low तो जब ऐसे उसमें उन्होंने cell को रखा तो cell का क्या होता है फिर जो ये cell wall है वो तो बैसी की वैसी ही रहेगी क्योंकि ये तो एक rigid structure है ठीक है इसका safe change नहीं होगा पर हमको पता है कि cell membrane होती है वो flexible होती है lipids की वज़े से जिसका safe change हो जाता है तो जैसे ही हमने इसको hypertonic solution में रखा तो इसका जो cytoplasm का जो है जो उसकी हो जाती है lysis यानि की उसका उता है breakdown है यानि कि जितना कि उसका पानी होता है मुष्टली बाहर आ जाता है उस solution में ठीक है तो इसकी वज़े से सेल हो जाती है श्रिंक और वो ऐसे बीच में सुकड़े के पहुंच जाती है ठीक है यहां पहुंच गई सेल्ट तो जो सेल्ट इस प्रॉसिस को बोल देते हैं प्लाजमो लिसेस ब्रेकडान ओफ साइटोपलाईट शाह परकल निकल जाना वह जाना ऑव यहां फैल गया ठीक है इस प्रॉस इस प्रॉसिस को बोलाएलो लोट सो फ्रॉर्ट दो भी इनफर फ्रॉं दिस आया कि जो एक सेल है एक living सेल को उन्होंने प्लाजमोलिसिस करके देखिए प्लाजमोलिसिस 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 करके देखिए ठीक है यहां उन्होंने एक living सेल को लिया है और यहां उन्होंने डेट सेल को लिया है तो उन्होंने चेक किया सिर्फ प्लाजमोलिस प्लांटड फंजाइन वाल उनको अलाव करती है इनको सुरक्षा देती है अड़्यक्ण के, इनको प्रोटेक्षन का का म करती है, सो यह इनको ऐसे मीडियम में भी जहां पर एडवस कंडिशन हैं वहां पर भी ऑस्मोसिस करने के लिए सेल मेंब्रेन को अलाव करती है क्योंकि बाहर से सेल वाल प्रोटेक्ट कर रही है ठीक है सो बिकॉज ओफ दियर वाल सच सेल सेंड मुच ग्रेटर चेंज इन सरांडिंग मीडियम देन एनिमल सेल से ज्यादा अच्छ बुरी कंडिशन में भी यह सेल सर्वाइब कर सकती हैं जिनके पास सेल वाल होती हैं अब हम आते हैं नेक्स्ट हमारे जो पर और नहीं है न केरियोन बिफोर न्यूक्लियस यानि न्यूक्लियस से पहले जो सेल थी उसे बोलते हैं प्रोकेरियोट और जो न्यूक्लियस के बाद यानि न्यूक्लियस अपियर होने के बाद जो सेल आई उन्हें बोलते हैं यूकेरियोट सो रिमेंबर दा टेंपररी मांट आफ पील व तो सारे हमको अलग-अलग दिखने लगते हैं और वाट वोड़ वी सी वी ट्रैट अप्जर्विंग दापील विदाट पुटिंग दाइवडिन सॉलुशन अगर बनाइवडिन सॉलुशन के देखेंगे तो हमें ठीक से क्लियर इस्ट्रक्शन नहीं देखेंगे ट्राइट इसको आप देखेंश को खुद मोट डगरी है आईवडिन सॉलुशन के साथ सेल को एक्जमाइन कीजिए मैक्रोस्कोप में और बिना उसके कीजिए फर्दर वेंगी पुट आईवडिन सॉलुशन ओन देखेंगे जो हमको हैल्प परेंग उसकी स्टडी में ठीक है अकौर्डिंग तू दियार केमिकल कंपोजिशन डिफरेंट डीफरेंटलेट सेल कलर इसे गाईवडिन सॉलुशन का सम रीजिए डार्कर देंगे दा अडर रीजन कुछ होंगे वो डार्क हो जाएंगे कुछ कम डार्क होंगे और more important solution यूज कर सकते हैं जिसको बोलता है सेफरेंस सॉलिशन और मिथलीण ब्लुशालिशन जो कि हम जो की सेथिन करते हैं हम जो सोलिशन को सेथिछ के लिए लिए भी तरह का बोडी अब हम अपनी बोडी के खुड की सेल को एक्जमाइन करेंगे इसके लिए हम जो इस पैचला जो आती है जो नॉर्मल चमश रहे थी आपने देखी होंगे लगड़ी वाली उसके थूरू हम अपनी सेल को अपने मूं के अंदर से निका देंगे ठीक है और उसको एक्ज के स्क्श्र को ordinance माइl को में देख रहा है कि उसमनेहोता क्या-कया है तो नुव्यश ए उस पे दो लेयर होती है दो मैंब्रेन होटी है और उसको बोलते हैं डावल लेयर भास नूपली मेंबरेन Casey CON the nuclear membrane has pores which allows the transfer of material from the inside the nucleus to its outside nuclear membranes में छेद होते हैं जो इसको transportation में allow करते हैं That is to the cytoplasm which we would top ठीक है और ये कहां होगा outside क्या होता है nucleus के? cytoplasm होता है वहां से अंदर और nucleus के अंदरसे बाहर साथ cytoplasm में मुव्मेंट होगी ठीक है nuclear pores के थूप the nucleus contains chromosome nucleus के अंदर क्या होता है chromosome होता है which are visible as road shaped structure जो कि rod जैसा दिखता है rod जैसे pipe जैसा दिखता है ठीक है only when the cell is about to divide और ये सिर्फ कब appear होता है chromosome rod shaped structure जैसा कब दिखता है सिर्फ जब cell division के time पे ही हमको दिखता है बाकी हम इसको rod shaped structure की तरह नहीं देख पाएंगे बाकी हमको ये एक chromatin बोलते हैं उस time पर इसको ठीक है वैसा ही देखेगा so chromosome contain information for inheritance of character from parent to next generation in the form of DNA chromosome के अंदर basically होता क्या है DNA जिसके अंदर होती है information किस चीज की information genetic information जो की parents से बच्ची में चाहती है so chromosome are composed of DNA and protein जो chromosome होते हैं वो बने किस चीज के होते हैं DNA और protein के ठीक है और DNA molecules contain the information necessary for the constructing organizing cell DNA molecules ही है जो की information contain करते हैं किसी नई cell को बनाने के लिए functional segments of DNA are called genes जो functional segments होता है जो की ये signal देता है जो ये information को provide करता है जो functional DNA में सिर्फ वही part जो ये काम कर रहा है उसको बोलते हैं genes in a cell which is not dividing this dividing this DNA is present as part of chromatin material so जो cell divide नहीं कर रही है उसमें इस पूरे part को बोलेंगे chromatin material chromatin material is visible as entangled mass of threat-like structure बिलकुल दागे-नुमा structure के जैसा दिखता है chromatin whenever the cell is about to divide the chromatin materials gets organized into chromosome जब cell division kit करती है तब वो हमको chromosome की तरह appear होते हैं उससे पहले हमको सिर्फ ये ऐसे ही देखते हैं तो इतने पूरे structure में हमने देखा कि nucleus के अंदर क्या है nucleus का structure देखा अब हम इसको थोड़ा सा easy form में देख लिए ते कि क्या क्या है nucleus के अंदर सो अब हम देख रहे हैं structure of nucleus ठीक है nucleus का structure कैसा होता है सबसे पहले तो basically आप इधर देख लिए सबसे पहले कि nucleus cell में होता कहां है सबसे पहले तो ये cell membrane होती है अब हम देखते हैं कि इस nucleus के अंदर क्या क्या होता है ठीक है इस nucleus को जब हम दो तरीके से देखेंगे जब हमारी cell divide कर रही है और जब नहीं कर रही है when cell divides तब ये nucleus में कैसा देखता है कैसा nucleus का structure देखता है और when cell not divide तब कैसा देखता है ठीक है तो basically अगर हम देखेंगे हैं तो हमारे nucleus में होता क्या क्या है इस nucleus में होता है हमारे chromosome ठीक है और जो chromosome बना किस चीज़ से होता है DNA प्लस प्रोटीन ठीक है और DNA का सिर्फ वही functional segment जो की function कर रहा है information को transfer करने का उसको बोलते है gene ठीक है तो ये basic structure है कि nucleus के अंदर होता क्या है nucleus के अंदर basically हमारे chromosome होता है जो DNA content करता है और DNA की functional unit को gene बोलते हैं जो की transfer of characters का क्राम करती है तो जब हम nucleus को ऐसी cell में देखते हैं जो की divide नहीं कर रही है तो ये जो पूरा जो chromosome है वो हमको सिर्फ एक thread like structure जैसा दिखता है thread like structure से जैसा दिखता है जिसे बोलते हैं chromatin और जब ये cell divide कर रही होती है तो यही chromatin हमको rod saved structure जैसा दिखता है इसका structure दिखता है nucleus के अंदर rod saved structure structure जिसे बोलते हैं हम chromosome ठीक है ये सिर्फ cell division के time भी appear होता है structure और chromosome को तब ही दिखता है इसके अलावा हम इस पूरे material को cell के अंदर chromatin नहीं बोलते हैं nucleus का function क्या है nucleus play a central role in cellular reproduction cellular reproduction में जो हमने देखा आता कि एक cell दूसरी cell को cell reproduction के थुरू बनाती है तो हो काम cell उसका में में रोल nucleus का ही होता है the process by which a single cell devices and form new to new cells ठीक है so it is also plays a crucial pile along with the environment it determining the way the cell cell will develop and what form it will exhibit at maturity by directing the chemical activities of the cell so जिस environment में cell का division होता है body के अंदर यहां बाहर जिस भी environment में cell divide होती है तो वो environment cell पे affect करता है ठीक है और जिसकी वजए से उसमें जब वो mature होती है cell तो उसमें कुछ उसी type की particular chemical activities होती है उसी तरीके से cell अपने आपको डालती है और उस अपना shape acquire करती है ठीक है specific shape, size, सब वो अपने environment के according वो acquire करती है क्योंकि हम पहले ही देख सुकती है के उस environment में उसको क्या function करना है और function पर ही cell के function पर ही depend करता है cell का shape or size so in some organisms like bacteria the nuclear reason of the cell may be poorly अब इस पूरे paragraph में ये बता रहे है prokaryote और eukaryote क्या होता है सब्सक्राइब करता है तो कुछ और गनिम्स में जैसे कि primitive organism bacteria है उनमें जो nuclear region होता है वो बहुत ही कम दिखाई देता है poorly defined होता है due to absence of nuclear membrane क्योंकि उनमें nuclear membrane नहीं होती या कहने nucleus ही नहीं होता ठीक है ना क्योंकि nucleus के अंदर क्याइक chromosome अब इन और गनिम्स में क्या होता है chromosome cytoplasm में ऐसे पड़ा होता है such an undefined nuclear region contain only nucleic acid nucleic acid क्या chromosome ठीक है ना is called a nuclear और इस region को बोल देते है nucleoid इस region को बोलते है nucleoid मतलब false nucleus nucleus like nucleus नहीं nucleus का मतलब होता है oid means false ऐसे टर्म को हम false के लिए यूज करते है तो nucleus like nucleus जैसे दिखने वाल अपने nucleus नहीं such organism to cell lack a nuclear membrane called procariors ऐसे cells को बोलते है procariors जिसमें nucleus नहीं होता है primitive और केरियोन ठीक है primitive पराना type का nucleus basically nucleus है ही नहीं organism with the cell having a nuclear membrane called eukaryotes यह हम पहले ही देख चुके है procarriot cells अब procarriot cells में यहां बता रहे हैं कि उनमें और क्या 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 कमी होते है procarriot cells में cytoplasmic organelles नहीं होते ठीक है एक तो procarriot cell में एक क्या नहीं होता nucleus नहीं होता cytoplasmic organelles नहीं होते जो cytoplasmic components होते हैं cytoplasm में वह भी नहीं होते procarriot cell में ठीक है so cytoplasm organelles only present in eukaryotic cells many of the functions of such organelles are also performed by purely organized parts of the cytoplasm ठीक है तो जो function organelles करते हैं eukaryot cell में वह procarriotic cell में किये जाते हैं purely organized parts of the cytoplasm cytoplasm में ही कुछ ऐसे parts procarriotic cell के modify हो जाते हैं जो उन कामों को करने लगते हैं जैसे कि eukaryotic cell में chlorophyll the chlorophyll in photosynthetic procarriotic bacteria associated with the membrane vesicles bag like structure but not with the plastic as an eukaryotic cell जैसे कि example आप देखी eukaryotic cell में chlorophyll और जो photosynthesis होती है वो एक अलग उसके लिए organelles को काम दिया गया है जैसे बोलते हैं Plastid ठीक है पर procarriotic cell में कोई ऐसे organelles तो होते नहीं है modification हो जाता है जहां एक particular जगे पे chlorophyll जाके रहता है और भही वो अपना photosynthesis का काम करता रहता है ठीक है क्योंकि उन्हें organelles नहीं है तो ऐसे पूरली organized parts होते है procarrior में जो organelles जैसा work करते हैं ठीक है तो procarrior में दो चीज नहीं होती nucleus और cell organelles cell organelles से प्रेजेंट होते है eukaryorts में अब हमारा next जो component है वो है cytoplasm component नहीं जो एक structure है जो basic structure सारे cell में होते है वो है cytoplasm क्या है so when we look at the temporary amounts of the onion peel onion peel को जब हमने देखा है human cheek cell को जब हमने देखा है we can see a large region of each cell enclosed by the cell membrane cell membrane के अंदर एक बहुत जादा बड़ा area constitute होता है वो हमने देखा था this region takes up the very little stain इसने बहुत कम stain ली थी ठीक है बहुत कम color इसने ली आता क्योंकि उसमें पानी जाता होता है इसलिए staining कम ले पाता है 90% पानी सी बना होता है structure तो है नहीं को staining के लिए it is called the cytoplasm कैसी structure को बोलते है cytoplasm प्लाजमा अंदर के जितना भी flood content होता है जो liquid content होता है उसे बोलते हैं cytoplasm और अगर nucleus को भी कर ले तो उसको बोल देंगे protoplasm ठीक है so cytoplasm flood content होता है और इस flood में mostly 90% water ही होता है it also contains many specialized cell organeels और यही वह part है जिसमें सारे के सारे cell organeels present होते हैं जितने भी cell organeels हम पढ़ेंगे वो सारे इसी में present होते है each of this organism for specific function for the cell division of labor होता है cell के अंदर भी जो specific components आने की cell organeels होते हैं वो specific function करते हैं so cell organeels are enclosed by membranes cell organeels का एक feature है वो उन सारे cell organeels के पास होती है membrane जैसे कि हम nucleus को देखी चुके है उसमें double membrane होती है बाकी के विज़ते cell organeels है उनमें भी membrane होती है सिर्फ ribo zone को छोड़के जिसको हम organeels नहीं मानते और वो यूकेरियोट और प्रेकोरियोट दोना में होता है पर इसमें membrane नहीं होती यह non membrane bound structure है cell में ठीक है so in prokaryotes in prokaryotes में nucleus के अलावा cell organeels nucleus भी नहीं होता cell organeels भी नहीं होते on the other hand the nuclear eukaryotic cell have nuclear membrane as well as membrane bound cell organeels उसके अलावा eukaryote cell में दोनों ही चीज़ें होती है nucleus भी है और cell organeels भी है the significance of membranes can we illustrated with the example of viruses membranes के महत तो पूडता है वो वाइरस के example के थरू हम समझ सकते है viruses lake any membrane and hence do not show characteristics of life until they enter a living body and use its cell machinery to multiply so viruses के अंदर cell membrane नहीं है तो यह सबसे important कारण है दीकि viruses में genetic material तो होता है लेकिन फिर भी जब वो बाहर होता है तो वो कोई activity नहीं कर पाता ठीक है यानि कि living cell की तरह कोई activity नहीं कर पाता उसमें ना respiration होता है ना उसको खुद का nutrition लेने के लिए कोई काम होता है पर जैसे ही वो human body के अंदर या किसी animal cell के अंदर या किसी भी living organism के अंदर घुषता है जैसे कि हमने covid में देखा वो हमारी covid-19 जो corona virus है वो हमारी lung cell के अंदर घुष जाता है lung cell के अंदर घुषता है और lung cell हमारी एक cell है जिसके पास cell membrane भी है तो जैसे ही virus ऐसी जगे गुषता है तो उसे cell membrane भी मिल जाती है जिसके उसके पास कम ही होती है फिर वो एक living organism की तरह living cell की तरह work करने लगता है अपने आपको divide करता है और सारा cell और सारी अपने जैसे viruses को बनाने लगता है जब तक भी जब तक वो living body के अंदर नहीं गुषता तब तक ही सिर्फ ऐसा होता है एंड यूज एक cell machinery to multiply जैसे बॉड़ी के अंदर आ जाता है तो वह अपनी यूज एक cell की machinery को यूज करने लगता है डवाइड करने के लिए ठीक है तो prokaryotic cell basically small होती है क्योंकि पुरानी टाइप की है तो ऐसी यूज की छोटी चाटी सी ठीक है generally large होती है eukaryotic cell nuclear region इनमें कैसा होता है poorly developed होता है और उसको क्या बोलते है nucleoid ठीक है well defined nuclear region होता है eukaryotes में nuclear membrane होती है इसलिए उसको बोलते है nucleus single chromosome होता है prokaryotes में और इसमें more than one chromosome होते है example human में 23 pair of chromosome होते हैं यानि के total 46 chromosome होते हैं human cell के अंदर और इसमें membrane bound cell organelles absent होते हैं जबकि eukaryotes में present होते हैं अब हम देखते हैं cell organelles जो कि सिर्फ किसमें present होते हैं यू के रियोट cell में उचले वास every cell has a membrane around it to keep its own or content separate from external environment हर सेल के पास cell membrane होती है large and complex cells including cell from multicellular organisms need a lot of chemical activities to support their complicated structure and function जो large complex animals होते हैं और जो complex cells होती है उनको कई सारी chemical activities करनी पड़ती है complex structure को अपने support करने के लिए उसके function को करने के लिए तो ये activities करने पड़ती है to keep these activities of different kind separate from each other जो हर प्रकार की अलग-अलग activities को करने के लिए these cell use करती है membrane bound little structure इनकी cell membrane के अंदर ये membrane bound चोटे चोटे structure होते हैं जैसे cell organeels बोलते हैं वो इनको use करती है इन functions को करने के लिए this is one of the features of the eukaryotic cell और ये सिर्फ eukaryotic cell में ही मिलते हैं cell organeels that distinguish them from prokaryotic cell जिससे हम इनको prokaryotic cell से differentiated भी कर सकते हैं और एक nucleus के basis पे भी कर सकते हैं some of these organeels are visible only within electron microscope और इनको electron microscope के ही जरीए देखा जा सकता है we have talked about the nucleus in a previous section एक organeels के हम बारे में हम already पढ़ चुके हैं जो की nucleus है ठीक है वो भी सिर्फ eukaryotic में मिलता है और membrane bound है तो उसे भी cell organeels ही नामते हैं some important example of cell organeels which we will discuss now are अब जो next हम cell organeels पढ़ेंगे उनमें से हैं endoplasmic reticulum galli apparatus lysosome mitochondria and plastic ठीक है they are important because they carry out some very crucial function in cell यह जरूरी है cell organeels क्योंकि यह कुछ जरूरी काम करते है crucial function करते हैं cell के अंदर चलिए पहले पहला जो organeels है उसे देखते हैं endoplasmic reticulum the endoplasmic reticulum is the large network of membrane bound tubes and seeds जो endoplasmic reticulum है वो large network के बहुत बड़ा जाल है membrane bound tubes का बड़ी-बड़ी tubes value ही है पूरे cytoplasm nucleus से लिए के cell membrane तक भी और जैसा कि हमने पता है सारे के organeels के पास membrane तो होगी ही होगी ठीक है कि हमने basic introduction में देख लिए कि सारे organeels membrane bound ही होते हैं तो ठीक है यह कैसे है structure में membrane bound tubes होती है या seeds जैसे होती है पूरी जो पूरी फैली होती है इत लुक्स लाइक long tubules और round और oblong bags तो इन में tubules भी होती है में वैसिकल्स जैसे भी हो सकते हैं दा इयार membrane is similar in structure to the plasma membrane ये structure में इयार जो membrane होगी वह structure में कैसी होगी प्लाज्मा membrane जैसे ही होगी ठीक है membrane का सबका structure सेम ही होगा वही structure होगा लिपेड प्रोटीन और कार्बो आइड़ेट से मिलकर बनी होगी थोड़ा थोड़ा अटेस्ट हो जाएंगे तो वो खुर्दरा सा देखेगा इसलिए उसको रफ एंड़ प्लाज्मी क्रेटिकुलम बोल देंगे और ऐसी यार पर कुछ भी अटेस्ट नहीं होगा उसके उपर कुछ भी नहीं चिपका होगा इसलिए वह स्मूध अप्रियर होगा अज्डियर लुक्स रफ अंड्रा मावडोस्कोब कोज अटेस्ट रफ रायबोजूम उन्में राइबोजूम होते हैं इसलिए वह रफ दिखते हैं देखें रायबोजूम प्रोटिन बनाता है सेल के अंदर ठीक है और यह यूजर्य और प्रोकैरियोड दौनों में होता ह यह non-membrane bound structure है ठीक है इसलिए दोना उन प्रेजेंट है the ribosome which are present in all active cells, ribosome जो हर active cell में present होता है are the site of protein manufacture जहां बनती है protein the manufacture protein are then sent to various places in the cell, उसके बार जो protein ribosome के अंदर बनी वो different cell में पहुंचाई जाती है उनकी need, उनकी आवशक्ता के अनुसार with the help of ER, network है ना पूरा, Cytoplasm में फेला हुआ है, the SCR helps in the manufacture of fat molecules, तो यह कौन सा ER होगा basically जो protein बना रहा है, RER क्योंकि उसी पर तो ribosome present है, ठीक है, so the SCR का क्या function है, यह तो हमने RER का देख लिए protein का function है, उसमें क्योंकि उस पर ribosome वट ऐसे होते हैं, जो कि उसको protein transportation में help करवाते हैं, तो अब SCR का function क् SCR helps in the manufacture of fat molecules और lipids, SCR जो है, वो fat molecules और lipids को बनाता है, जो कि cell function के लिए ज़रूरी है, ठीक है, क्योंकि हमको पता है, cell membrane ही बनी है, तो सब को fat और lipids बगएरा देना है, ठीक है, इससे और cell membrane बन पाए है, some of the proteins and lipids, cell बन बिंदिंग दी cell membrane, ठीक है, this process is known as membrane biogenesis, membrane biogenesis बोलते है cell membrane formation को, ठीक है, इस process को, membrane means, bio means, जो living है, genesis means, बनना, formation, some other proteins and lipid function as enzymes, और और proteins का क्या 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 वर्क होता है, जो यहाँ पर बनी है, यह हमने RER और SER का तो देख लिए, function अलग-अलग, RER protein बना रहा है, RER प्रोटीन बना रहा है, RER प्रोटीन बना रहा है, लेकिन जो अलाबा, जो प्रोटीन जो ट्रांस्पोर्ट हुए है, RER से, उनको क्या क्या function होता है, ठीक है, उनका कुछ function होता है, enzymes की तरह, hormones की तरह, ठीक है, all to the ER worries greatly in appearance in different cells, it always forms a network system, देखिए ER, एक network system बनाता है, पूरी cell में, transportation of substances के लिए, पहुंचाने के लिए, ठीक है, जिससे easily पह पहुंच पाए, और इसके लिए वो help लेता है, गौल की बोडी की भी जो हम next, अभी दीचे देखेंगे, first one of the ER is to serve as channels, तो अब function of ER देखिए, क्या-क्या function कर रहा है, वो transport material को, transportation के लिए channels की तरह बर कर रहा है, between the various regions of cytoplasm, especially किसका, proteins का, ठीक है, especially proteins का, between the cytoplasm and the nucleus, the ER also function as a cytoplasmic framework, ठीक है, providing a surface for some of the biochemical activities of the cell, in the liver cell of the group of animals called vertebrate, ACR plays a crucial role in detoxifying many poisons and drugs, so, जो ER है, वो एक cytoplasmic framework, यानि, cytoplasm के अंदर एक framework है, जो एक surface provide करता है, कुछ activities के लिए, inside the cell, कुछ biochemical activities के लिए, cells के लिए, एक surface भी provide करता है, जैसे की example आप देखिए, जो की हमारा liver होता है, वहाँ, ACR, एक important role play करता है, एक framework के देता है, कुछ biochemical activities, जैसे की, detoxifying of many poison and drugs, लिवर के अंदर ये होता है, लिवर के जो ACR होते हैं, लिवर cells की जो ACR होती है, उन वो ACR, surface provide करती है, इस biochemical activity के लिए, detoxification के लिए, ठीजे, ये example है, अब हम next organeal देखते हैं, गॉलगी apparatus, तो गॉलगी apparatus फ़र्च डिस्क्राइब बैट था, केमिली गॉलगी, केमिली गॉलगी ने इनको डिस्क्राइब किया था, इसमें भी वैसिकल होते हैं, अरण इस अधर इस टेक्स कॉल्ट सिस्टन्स, ठीक है, जो, और कुछ ऐसे स्टेक्स होते हैं, जो कि, एक दूसरे के पहले लोते हैं, जिनने बोलते हैं, सिस्टन्स, तो इनमें दो छे जोती हैं, सिस्टन्स, एंड वैसिकल्स, ठीक है, इन गौलगी एपलेटस की मेंबरेन जो होती है, इनका कनेक्शन होता है, इन एर मेंबरेन के साथ, और इसलिए ये दोनों मिलकर एक, बनाते क्या हैं, एक पोर्षन बनाते हैं, कॉम्पलेक्स सेलुलर मेंबरेन सिस्टम का एक पोर्षन बनाते हैं, बेसिकल्य, इर, गौलगी बोडी, और लाइसोसोम, इन तीनों को मिलाकर बोलते हैं, सेल के अंदर, एंडो मेंबरेन सिस्टम, एंडो मेंबरेन सिस्टम, ठीक है, और उसी का पोर्षन ये बना रहे हैं, दोनों मिलकर, ठीक है, उनका क्या होगा अभ तो कि सब्सक्राइड और मंचेये और आउटी पहुंचाहिए जाएंगे इंसाईड और आउटसाइड यSल की पूछी हेल्ससकी तुक्तंतो अब पहुंचाएंगे पूरी तक भी या अब सैल के बाहर जाना है जो आरियर और यहार सबस्टेंट्स न्को मोडिफाई करती है उनको मॉडिफाई करके उनका पैकेजिंग उनको बाहर भेजती है प्रोडक्स इन वैसिकल्स उसके वैसिकल्स में करती है यह सब काम ठीक है और सिस्टंस में सारे जी सब काम होते हैं सिम एन वैसिकल्स के तुरू बाहर बेजती है इन सम एसे इन बाताया ना एंडल की अ जाती है एक दूसरी इंट्रकनेक्टेड है एर की membrane, गॉल की body की membrane से ठीक है और जो गॉल की body है वो ही बना रही है lysosomes को ठीक है तो basically होता क्या है गॉल की body को कोई ऐसा वैसिकल जो सारे के सारे hydrolis enzymes contain कर ले यानि कि cell को destroy करने के लिए ऐसे enzymes अपने अंदर रख ले ऐसा वैसिकल उसे ही lysosome बोल देते हैं यही इस तो detail में देख लेते हैं structurally lysosomes are membrane-wired sex filled with digestive enzymes structurally क्या होता है membrane-wired organile होते हैं यानि कि sex होते हैं यही जो जो हमने गॉल की body में देखे वही एक वैसिकल गॉल की body में से आके अपने अंदर ऐसे सारे digestive enzymes constitute कर लेता है उसे बोल देते हैं हम लाइसosome these enzymes are made by RER enzymes basically होते हैं proteins proteins कहां बनते हैं RER पर ठीक है तो जो इस enzymes कहां बनेंगे सारे के सारे RER पर लाइसosomes are a kind of waste disposal system of the cell जैसे कि हमारी body में digestion का का काम करती है हमारी intestine stomach वैसे ही cell के अंदर digestion का काम करता है लाइसosome ठीक है अगर कोई बाहर से बैक्टिरिया वैक्टिरिया गुजगया से अंदर और सेल की जो पुरानी चीज़े हैं जो अब काम में नहीं हा रही है उनको डाइस्ट करने का काम करता है फॉरान मेंटेरियल्स और पुराने और गनील्स तो यह करते क्या है विश ब्रेक्टिरिया इंटू सिंप्लर सब्सेंट से कॉम्प्लर सब्सेंट्स को एंज़ेंस के एल्प से सिंपल सब्सेंट्स में तोड़ देते हैं लाइससों आर एबल तू दू दिस बिकॉज दे कंटेन पावर्फुल डाइसेस्टिव एंज़ेंस के वल और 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 अर्गनिक माटेरियल यह सब होता किसकी हेल्प से एंज़ेंस के एल्प से दूरिंग दिस्टर्वेंस इन सेलुलर मेटाबॉलिज्म फॉर एग्जामपल वें दा सेल गैट्स एमेजड लाइससों में बस्ट एंड एंज़ेंस दियर उन सेल अगर सेल में खुद ही कुछ ऐसा हो जाए कि वो दूसरी सेल को अफेक्ट करने लगे यहां सेल कुछ गलत काम करने लगे जैसे कि कोई गलत प्रोटीन बना रहा है जो कि सरीर को अफेक्ट करे या कोई ऐसा बायो केमिकल एसिड बन गया सेड में जो कि सेल अपनी बोडी को नुकसान पहुचा रही है तो लाइजोजोन खुद ही पूरी की पूरी सेल को डाइजेस्ट करके खतम कर देते हैं इसलिए इनको सोओय बेक्स भी बोलते हैं अब हमारा जो नेक्स्ट और नील है मायटोंट्रिया उसको बेखते हैं म्हाइटो कॉन्ट्रिया वर आशओकोछी सेल कि यह पूरी हो रही है सब प्रोटीन बना रहे हैं बेज रहे हैं सब कुछ चाहिए एनर्जी और यह एनर्जी आती है माइटो कॉंट्रिया से ठीक है दो membrane में से outer membrane nuclear की भी पोरस थी इसकी भी पोरस है ठीक है और अंदर वाली काफी deeply folded होती है ठीक है उसमें काफी जारे फोल्ड होते हैं जो की surface area बढ़ा देते हैं these fold increase surface area for ATP generating chemical reaction क्योंकि अंदर की ही जो membrane होती है उस पे ही ATP बनता है mitochondria के अंदर और जितने ज़्यादा fold होंगे उतने ज़्यादा ATP उस membrane बन पाएंगे the energy required for various chemical activities needed for life is released by mitochondria in the form of ATP तो जो ATP है जो energy अपने अंदर restore करता है activities के लिए किसी भी cell के अंदर so ATP is known as the energy currency of the cell ATP को ही energy currency बोलते हैं cell key the body uses energy stored in the ATP for making new chemical compounds and for mechanical work तो body क्या ऐसे यूज करती है इस ATP को नए compounds बनाने के लिए जैसे कि RER protein बनाने के लिए ले लेगा SIR lipid fat बनाने के लिए लेगा गॉल की bodies को transportation के लिए energy चाहिए membrane में इनको pack करने के लिए modification के लिए energy चाहिए तो वो इनको वहां से यह सब काम करने के लिए गॉल की बोड़ी एटीपी ले लेगा तो यह सब काम करने के लिए ATP चाहिए mitochondria are strange organeals in the sense that they have their own DNA and ribosome ठीक है mitochondria एक अलग ही organeals है ठोड़ा strange type का organeals है in the sense किस वज़े से क्योंकि इस पर खुद का अपना DNA है मतलब सेल के अंदर तो basically DNA होता कहा है nucleus के अंदर ठीक है उसकी के अंदर DNA होता है लेकिन यूगरियोट सेल में mitochondria के पास अलग से उसका खुद का DNA है इस DNA के अलावा जिसको mitochondrial DNA भी बोलती है माई-कॉन्टिया की ऊपर खुद का DNA है ठीक है और खुद के राइवाजूम है तो यह एक प्रोर केरियों टिक सेल की तरह है मीजिए जैसे जिए प्रोबियोटिक सेल कर खुद का राइवियोम होता तो अब अपनी खुछ की cellular activities कर सकता है उसी तरह MitoAnn klar 실파 कर सकता है आप कह सकते हैं कि UK Apollo ogrció एक आदर स्माल ट्रोट गर्ट एक प्रोह एक स्छाई के तरह है ठीक है बेज्चिकली बाविशं कि टाइम पर ऐसे हिवा होगा एक युवाय के लिए पकशल तभी प्रोटिन ना सकते हैं अब देखते हैं प्लास्टेट अज्ट नी इन अव तक हम ने चितने और गव अनिमल प्लांट सेल वो हर सेल में हर युकेरियोट सेल में होते हैं लेकिन प्लास्टिड जो है वो सिर्फ एनिमल सेल में होते हैं ठीक है धेरा टूटाट्स प्लास्टिड प्लास्टिड जो टैक के होते हैं क्रोमो प्लास्ट क्रोमो मीन्स कलर होता है कलाट प्लास्टिड ल्यूको प्लास्ट Looko Means वाइट होता है यह Colorless Plastid ठीक है जैसे कि हम बोड़ी में भी देखते हैं Leucocides, White Bloodsets थी Chromoplast Containing the pigment Colorful तो Chromoplast जो Color होते हैं वो किस वयाद से होते हैं क्योंकि वो Pigment Contain करते हैं जैसे बोलते हैं Chlorophyll और अगर वो chlorophyll Contain करेंगे Kromoplast थो उनको बोलेंगे Kloroplast ठीक है Kloroplast क्रोमपलास्ट के भी कुछ टाइब होते है Kloroplast अभी हम देखते हैं Kloroplast is important for photosynthesum plants जैसा कि हमने देखाता है कि जो है इंक लोड़ो प्लास्ट ऐसे Plasted है जो कि लोड़ो फिल कंटेन करते हैं और क्लोरो फिल ही ज़रूर ही है यल्लो और औरेंज clause पिंग्मेंट भी कंटेन करते हैं पर mostly और करते हैं जिससे उनका green कोलर हो जाता है और उनको मुझब प्राइप शीये है अब इसके यूके अलावा इस नहीं होता जिसलिए उन्हों प्रोटीन प्लांट में इस्टार्च ओईल प्रोटीन यह सब को अपने अंदर इस्टोर करेंगे ठीज न the internal organization of chloroplast consists of numerous membrane layers embedded in a material called stroma तो जो chloroplast के अंदर जो flowed material होगा उसको stroma बोलेंगे ठीक है जैसे कि cell के अंदर cytoplasm होता है उसी तरह chloroplast के अंदर stroma होता है material flowed content और उस stroma में बहुत सारे membrane की layer होती है ठीक है उन membranes को बैसे थालकोइड membrane बोलते है जो आप आगे देखेंगे basically chloroplast के अंदर थालकोइड membrane होती है जो कि flowed content में present होती है जैसे stroma बोलते है डीजा similar to mitochondria ने external structure बारी structure में ये mitochondria जैसे ही होते है जैसे कि double layer membrane वगएरा ये सब पूरस membrane बगएरा होती है ये सब्सक्राइब लाइक माइटो कॉंट्रिया प्लास्टेड ऑल्सो है दियर ओन डियने और राइबोजोम वह मैंने आपको एनिमल में बताया था लेकिन plant में ऐसे दो और गनील हो गए प्लास्टेड और मैटो कॉंट्रिया जो खुद का डियने और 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 आइबोुजोम कंटइन करते हैं अब हम नेश्ट और अर्गणील देकते हैं वेक्यूल्स वेक्यूल्स और स्टॉरी और स्टॉरे सेक्स फॉर। सॉलिड और लिक्विड कांटेंट्स वालिक्विड अल्ड़ कांटेंट को स्टोर करने के लिए अलग से और्गनील है वैक्डूल जो की श्रुड़ के मुश्ट ली एनिमल्स अफू ब्लाइट सैल में ही जादा बड़ा होता है परफिक है कुछे अनिमल सेल में तो यूजड़ अप होती है जल्दी जल्दी वैक्यूल्स बटी परसेंट सेल का एरिया कवर कर सकते हैं इन प्रांट सेल वैक्यूल्स अगर आप खुछ सोचिए एक बलून के अंदर दूसरा अलून पानी भर के अंदर रखोगे तो बाहर की इसके अंदर है बहुत से सबस्टेंस जो इंपोटेंस होते हैं वो बैक्यूल के अंदर रिस्टोर होते हैं दीज इंक्लूर अमाइनो एसिट सुगर जो भी सेल मेंब्रेन ऐसी चीज़ों को बनाने के लिए खाम आ रहे हैं बेसिंग मेटाबॉलिजम के लिए खाम आएंगे वो सब इसी के अंदर प्रेजेंट होंगे बड़े बड़े मॉलीक्यूल इन सिंगल सेल्ड ऑर्गनीम्स लाइक अमीबा था फूड वेक्यूल कंटिंग ता फूड आइटम्स देट रामीबा हैज कंजूम्ड अंजूम ज इन एक्सपेलिंग एक्सेस वाटर एंड सम्वेश्ट फॉंड असल ऐसे ही यूनिचलल ऑर्गनीम्स में एक्सेस वाटर को एसी वेक्यूल में स्टोर करके बाहर फैंका जाता है इस सेल्था सेक्वाइस इडिस्ट्रॉक्चर एंड एबिटी तो फंक्शन विकॉज अब यहां तो हमारे और्गनील्स यहां तक तो खतम हो गए अब हम नौर्मली देखते हैं जो तरह हमने पढ़ा है तो क्या कह रहे हैं अब यह इस सेल थस एक्वाइस इडिस्ट्रॉक्चर एंड एबिलिटी दू फंक्शन तो जो हर प्रतिक जो सेल होती है वो अपना स्प एक्वार करती है वो उसके किस पर डेपेंड करती है और गनाइजिशन और उसकी मेंबरेन पर और उसमें और गनील्स किस तरीके से और कितनी अमाउंट में प्रिजेंट है वो डिसाइड करते हैं तो सेल था सेल था सेल था बेसिक इस्ट्रॉक्चलर और्गनाईशन तो coécawning nutrition and clearing waste materials और फ़ फॉर्मिंग न्यूप प्रोटीन यो की हेल्प करते हैं को यह सारे काम करने के लिए उयूज कर्धियोटिक होगी तो साइट्ण बडाजमि मोडिफीकेशन हो जये सारे काम करने के लिए ठीक है ना यह तो क्षेसी को करती है किसकी वज़ेसे करती है विकोज अफ दिस और्गनाईशन जो सेल के अंदर है और और्गनील्स उसमें प्रिजेंट है उसकी ही वज़ेसे करती है ठीक है तस्दा सेल फंडामेंटल एंड इस्ट्रक्श्रल यूनिट ओफ लिविंग और्गनीम्स इसी वज़ेसे सेल जो है फंडामेंटल फंडामेंटल मीन्स जो सारे फंडामेंटल जो एक मिनिमम जो और्गनीम्स में हो सकते हैं वो सेल ही कर पाती है और जो मिनिमम कोई ऐसी यूनिट जो पूरे और्गनीम्स को कंस्टिटूट करती है structure उसका बनाती है, वो भी cell ही है, इसलिए इसका fundamental or structure unit of living organism बोलते हैं, it is also the basic functional unit of life, अब देखते हैं cell division, ये तो हमने देख लिया कि cell important होती है, cell basic functional unit of life है, पर हमने जैसे कि देखा, multi cellular organisms में एक cell ही tissue बना देती है, फिर organ बना देती है, फिर organ बनाती है, तो इतने सारे एक cell वो कैसे कर पाती है, वो कर पाती है cell division के through, तो cell division क्या है, new cells are formed in organisms in order to grow, new cells बढ़ती हैं organ उनको बढ़ने के लिए, पुरानी cells को replace करने के लिए जो खतम हो गई है, खराब हो गई है, और जो बेकार है, उस cell को replace करके damage हो गई है, उनको repair करने के लिए ठीक है, and to form gametes required for reproduction, और जो gametes बनेंगे, reproduction के लिए जो required होते हैं, gametes, gametes haploid cells होती है, यह आप बाद में समझ पाएंगे, haploid deployed, haploid cells होती है, जो की reproduction में काम आती है, ठीक है, gametes are haploid cells, so the process by which new cells are made is called cell division, तो जो सारी ही cells जो बनती हैं, वो cell division के थ्रू बनती है, और cell division होता है, सिर्फ दो टाइप का, mitosis and meiosis, to the process of cell division, why is most of the cell divide for growth are called mitosis, mitosis is common cell division है, वो सारी ही cell में होता है, growth वगेरा करने के लिए, सब चीज के लिए, in this process, mitosis में क्या होता है, is cell called mother cell, परते एक cell जो होती है, वो mother cell होती है, यानि की mother cell वो होती है, जो division कर रही होती है, इस case में mother cell ये है, जो कि दो daughter cell बना रही है, A और B को, A और B daughter cell, ठीक है, डवास टूपाम identical daughter cell, mitosis में होता क्या है, जैसी mother cell होगी, बैसे ही daughter cell बनेंगी, बिल्कुल identical, देखिए, इसमें mother cell के अंदर, दो red chromosome है, और दो blue chromosome है, A और B daughter cell में भी देखिए, दो दो ही है, ठीक है न, अगर same number of chromosome होंगे, mother cell और daughter cell में तो उसको बोल देखिए, mitosis cell division, it helps in growth repair और tissue, next case है, specific cells of reproductive organs, reproductive organs में specific cell होती है, और कुछ tissue भी होती है, animals और plant में, divide to form gametes, जो की gametes बनाती है, देखिए, जो specific cells, animals में होती है, उसको आप आगे देखेंगे, उनको sex cells बोलते है, animal में होता है, male में, इस पर मेट हो जोआ, ठीक है न, और woman में होता है, ओ वा, तो ये जो sex cells हैं, ये बनाती है, gametes, जो की haploid होती है, जिन में chromosome number, उनकी mother cell का आदा होता है, which after fertilization, give rise to offspring, fertilization का मतलब होता है, addition of gametes, addition of gametes, यानि कि addition of these sex cells, haploid sex cells, एक gametes, फादर का, एक मदर का, ठीक है, और बन जाएगा, of spring, they divide by a different process called meiosis, तो ये जो gametes है, वो बनते कैसे हैं, एक different process से बनते हैं, जिसको meiosis cell division बोलते हैं, और ये meiosis cell division होता है, इन specific cells, जैसे की, spermatojoar, ओवा में specific cells में, ये division होता है, जो की involve करता है, दो consecutive division, जिनके अंदर दो division होती है, हैं, इसमें देखिए सिर्फ एक ही division हुआ, यहां पर दो division हो रहा है, एक और दो, ठीक है, meiosis में, पर साथ ही साथ होंगे, दोनों division, दे न्यूँ cells only have half the number of chromosome, then that mother cell, mother cell में देखिए, दो red chromosome है, दो blue chromosome है, अब जो final ABCD daughter cell बनी है, उनमें आप देखिए, एक red chromosome, एक blue chromosome है, तो आदा रह गया, तो जब आदा रह जाता है, इसको बोलते हैं, meiosis cell division, the new cells only have half number, ठीक है, can you think, as to why the chromosome number has reduced to half in daughter cell, ऐसा क्यों होता है, आदा क्यों हो जाता है, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया, जो ABCD जो बनी है, वो daughter cell जो कि gametes बनी है, यह sex cell है, जोसको यहां मतर सेल भी बोल रहे हैं, यह specific sex cell है, जिसमें की meiosis division होती है, ठीक है, अब जब इसमें, यह meiosis division होगे, तो यह daughter cell बनेंगे, इनको gametes बोलते हैं, और इनी half number of chromosome को haploid content बोलते हैं, इसको आप आप detail में आगे देखेंगे, तो यह basically यह chapter है, इतना सब आपने देख लिया है, काफी यह chapter है, आशा करता हैं, आपको सब कुछ समझ में आएगा, क्योंके सबस्क्राइए थांपने हैं, अब्राइए थांपने हैं, इसको सब कर देखेंगे को सबक्राइए लिया हैं, अएगाओाएए दिए लिया हैं, आपको सुछ सम्झ में यह बमेंगे, यह ठाएगे हैं,